मारुति सुजुकी जिप्सी, इस नाम से तो दोस्तों आप काफ़ी वाकिफ़ होंगे और इंडिया में तो खासकर इससे किसी भी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है। इंडियन आर्मी ने इस गाड़ी को काफ़ी प्यार दिखाया है और काफ़ी सिविलियंस ने भी इस गाड़ी को ख़रीदा है। और ये गाड़ी दोस्तों भारत में आती है हमारे पास उन्नीस सौ पचासी दिसंबर में और अनफॉर्चुनेटली ये 2018 में डिसकंटिन्यू हो जाती है due to its safety norms. और इसी साल दोस्तों jimny यानी कि जिप्सी का नया जनरेशन आता है, पर ये इंडिया में नहीं आ पाता है 2018 में। और आज फाइनली पाँच साल बाद 2023 में ये गाड़ी दोस्तों इंडिया में आ जाती है और इंडिया एक पहला देश बनता है जिसमें jimny फाइव डोर इटरेशन के साथ आती है। तो इस फैक्ट से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मारुति सुजुकी jimny को लेकर काफ़ी सीरियस थे इंडियन मार्केट को लेकर। और जहाँ तक दोस्तों मेरा मानना है कि आज हमारे बीच अगर Mahindra Thar न्यू जनरेशन नहीं होती तो शायद jimny भी आज हमारे बीच नहीं होती, क्योंकि कहीं ना कहीं थार की सक्सेस को देखते हुए ही मारुति सुजुकी ने जो है jimny को लॉन्च किया है। तो आज हम ऐसे पॉइंट्स के बारे में बात करने वाले हैं जो कि jimny को एक ज़्यादा सुपीरियर प्रोडक्ट बनाता है over the Thar and Force Gurkha. और अगर ये पॉइंट्स आपके मस्ट have boxes में आते हैं तो आपके लिए jimny एक बेहतर प्रोडक्ट वहाँ पर निकल के आता है। तो चलिए डिस्कस करते हैं इन पाँच पॉइंट्स को। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रांशु। चलिए डिस्कस करते हैं इन पॉइंट्स को। तो पहला पॉइंट है दोस्तों jimny का इंजन। जी हाँ दोस्तों, ये गाड़ी इंजन को लेकर काफ़ी क्रिटिसाइज़ हुई है अपनी पावर को लेकर और अपनी डिस्प्लेसमेंट को लेकर। खासकर लोग इसे थार से काफ़ी कंपेयर कर रहे हैं कि थार की पावर काफ़ी ज़्यादा है और jimny की कम है। पर दोस्तों यहाँ पर मैं आपको कॉन्ट्रडिक्ट करना चाहूँगा कि आप जिप्सी को भी तो देखिए, जिप्सी में केवल आपको 1.3 लीटर का इंजन देखने को मिलता था जिसमें मात्र 80 हॉर्स पावर और 103 एनएम का टॉर्क था। वो गाड़ी भी तो ऑफ रोड में कितना कैपेबल थी, तो यहाँ पर तो आपको ज़्यादा पावरफुल इंजन देखने को मिलता है। तो jimny में दोस्तों आता है दोस्तों 1.5 लीटर का four cylinder K fifteen B petrol engine, जो कि फोर सिलेंडर यूनिट है और जो आपको 103 हॉर्स पावर और 134 एनएम का टॉर्क यहाँ पर ऑफर करता है। और ये इंजन दोस्तों jimny में ही नहीं बल्कि मारुति की काफ़ी सारी कार्स में आता है, जैसे कि अर्टिगा हो गई आपकी, ग्रैंड विटारा हो गई, सियाज हो गई, एक्सेल सिक्स हो गई। तो इसका जो मेन एडवांटेज दोस्तों निकल के आता है वो इसका रहने वाला है कॉस्ट ऑफ ओनरशिप में, क्योंकि ये काफ़ी सारी और मारुति की कार्स में भी यूज़ हो रहा है, तो स्पेयर पार्ट्स की कॉस्ट भी जो इतनी एक्सपेंसिव नहीं रहने वाली है। और प्लस ये एक रिलायबल यूनिट है, हम कब से इस इंजन को मारुति की कार्स में देख रहे हैं और आज तक कोई भी यहाँ पर इशू यहाँ पर देखने को नहीं मिला है। और इस कार का जो सबसे बड़ा एडवांटेज है, अगर आप इस कार को इंडिया के किसी नॉर्थ साइड रीजन में लेकर जाते हैं या ख़ास कर जहाँ पर भी लो टेम्परेचर रहते हैं, माइनस में टेम्परेचर रहता है, वहाँ पर ही दोस्तों आपकी गाड़ी एक सेल्फ में स्टार्ट होने वाली है। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है। Naturally aspirated petrol low temperatures में आपको बिल्कुल कोई भी यहाँ पर दिक्कत जो है देखने को नहीं मिलती है। अब दोस्तों बात करते हैं हमारे दूसरे पॉइंट की, जो कि है एज एन ओवरऑल पैकेज। अगर आप एक ऐसी कार देख रहे हैं जो कि आपके फोर बाई फोर नीड्स को भी फुलफ़िल कर दे, प्लस आपके लिए एक बेटर फैमिली कार भी वो निकल के आए, तो यहाँ पर दोस्तों jimny अपना लोहा मनवा लेती है, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें मिलती है जो कि एज एन फैमिली कार और एज एन ओवरऑल पैकेज यहाँ पर बेटर ये गाड़ी निकल के आती है, क्योंकि यहाँ पर आपको रियर साइड में डोर्स मिलते हैं तो पिछले पैसेंजर्स के लिए उतरना चढ़ना यहाँ पर आसान है। और यहाँ पर आपको बेटर क्रीचर कंफर्ट्स भी देखने को मिलते हैं, like nine inch infotainment system है, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है और आर्केमिस ट्यून्ड आपको स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं, टिंटेड विंडोज़ है। हाँ, फोर बाई फोर कार में फ़ीचर्स की इतनी नीड्स नहीं होती है, पर फिर भी एज एन ओवरऑल पैकेज आप देखें तो यहाँ पर आपको बेटर क्रीचर कंफर्ट जो है देखने को मिलते हैं। और जो तीसरा पॉइंट निकल के आता है दोस्तों वो है इसकी राइड क्वालिटी। राइड क्वालिटी आपको बहुत ही यहाँ पर अच्छी देखने को मिलती है। इवन एक four by four proper four by four ladder on frame गाड़ी होने के बाद भी इसकी राइड क्वालिटी काफ़ी सबल है और पैसेंजर्स जो है आपके यहाँ पर कंफर्टेबल रहने वाले हैं। इसकी ride quality almost close to एक मोनोकोक कार है। इवन ये फोर बाई फोर होने के बाद भी आपको इतना फील नहीं कराएगी, इतना बाउंसी नेचर जो है इसका नहीं है जैसा कि थार वगैरह में आपको देखने को मिलता है। तो एक काफ़ी अच्छी और डिसेंट राइड क्वालिटी यहाँ पर एक क्लोज टू मोनोकोक आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। और फोर्थ पॉइंट है दोस्तों फ्यूल एफिशिएंसी। अगर आप एक पेट्रोल ऑफ रोडर लेना चाहते हैं तो पेट्रोल में दोस्तों आपको केवल Mahindra thar और jimny ही देखने को मिलती है। तो jimny नेचुरल एस्पिरेटेड की फ्यूल एफिशिएंसी दोस्तों डेफिनेटली काफ़ी अच्छी है compare to the Mahindra Thar turbo petrol. तो पेट्रोल में दोस्तों आपको jimny का इंजन यहाँ पर बेटर फ्यूल एफिशिएंसी निकाल के देने वाला है। और फिफ्थ पॉइंट रहने वाला है दोस्तों ओवरऑल मारुति की जो आफ्टर सेल सर्विस है, आपको नेक्सा के सर्विस चेक पॉइंट्स ज़्यादा देखने को मिलेंगे compare to Mahindra check point. हाँ, महिंद्रा भी काफ़ी अच्छा फैला हुआ है और उसके सर्विस चेक पॉइंट्स भी काफ़ी अच्छे हैं, पर यहाँ पर मारुति को कोई बीट नहीं कर पाया दोस्तों। नेक्सा के सर्विस चेक पॉइंट्स यहाँ पर आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे और एक काइंड ऑफ प्रीमियम सर्विस भी जो है आपको यहाँ पर नेक्सा से देखने को मिलने वाली है। तो ये था दोस्तों jimny को लेकर कुछ पॉइंट्स। अगर आपके भी मस्ट हैव बॉक्सेस में ये पॉइंट्स आते हैं तो jimny यहाँ पर आपके लिए एक बेटर प्रोडक्ट निकल कर आता है इन सॉर्ट ऑफ पॉइंट्स में। और अगर आप चाहते हैं कि Mahindra thar और फोर्स गुरखा पर भी ऐसी वीडियो आनी चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलता हूँ दोस्तों आपसे ऐसी एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thank you.